तो क्या आप भी अपने बालों को सिल्की बनाना चाहते हो, घना बनाना चाहते हो, काला बनाना चाहते हो तो इस रेमेडी का यूज़ ज़रूर करिएगा। ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होने वाली है। सिर्फ आपके हेयर सिल्की, शाइनी, स्मूथ, मतलब ये एकदम स्ट्रेट होने स्टार्ट हो जाएंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर मेरे चैनल पे नए हो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए, आपकी मोटिवेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी राइस, तो उसको मैंने पानी काफ़ी सारा डाल के हमने इसको पकाना है। तो हमने राइस का उबला हुआ पानी चाहिए, तो ये है राइस का उबला हुआ पानी, ये ठंडा हो चुका है।
तो ठंडा होने के बाद हमने इसमें फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करना है ऑलिव ऑयल, जो कि हमारे हेयर्स के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है।
तो जो भी ऑलिव ऑयल का यूज़ करते हैं हेयर पे लगाने के लिए या ऑलिव ऑयल, तो इनको मतलब उनको यूजेस का पता है, उनको इसके बेनिफिट पता है।
खाने वाला।
तो सेकंड जो इंग्रेडिएंट है वो हमने ऐड किया है कैस्टर ऑयल। तो कैस्टर ऑयल भी हमारे जो रूट्स होते हैं ना उसको मजबूत करता है, ठीक है। तो थर्ड जो हमने विटामिन ई के कैप्सूल डाले हैं, ये भी हमारे जो हेयर्स होते हैं ना उनको स्ट्रेट करने में हेल्प करता है। तो ये तो था इसमें डालने वाली चीज़ों का। तो इसकी एप्लीकेशन कब करनी है, कैसे करनी है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। आपके हेयर कम से कम दो दिन पहले ज़रूर वॉश हुए होने चाहिए, उससे ज़्यादा गंदे नहीं होने चाहिए। इस रेमेडी का आपने हफ्ते में एक बार तो यूज़ ज़रूर करना है, जिससे कि आपको बहुत ही जल्दी आपको ये बेनिफिट मिलेगा। तो इसको लगाना कितनी देर है, कम से कम एक घंटा तो इसको लगा के रखना है। अगर आपको जल्दी है तो आधा घंटा लगा सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए फटाफट। तो ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।